Haar ki Chori। एक बार मिस्टर और मिसेस मल्होत्रा के यहाँ पार्टी हो रही होती है। पार्टी में काफ़ी रौनक थी। अरे मिसेस मल्होत्रा, आपका हार तो बहुत सुंदर है। हाँ, डायमंड का है। काफ़ी महँगा लगता है। नहीं, महँगा कहाँ है, बस यही कोई पाँच छह लाख का है। मेरे पिताजी ने मुझे गिफ्ट किया है। हाँ, दिखावा कितना करती है। हाँ, इसीलिए तो पार्टी में बुलाती है। इसको तो सबक सिखाना ही पड़ेगा। शयाना अपने नेकलेस की तारीफ़ करके वहाँ से चली जाती है। राजेश मल्होत्रा, शयाना के पति, ये बातचीत सुन लेते हैं।
तुम्हें यह बताने की क्या ज़रूरत थी कि ये हार तुम्हारे पिताजी ने दिया है?
क्यों? सब कुछ तो उन्हीं का है। ये बिज़नेस, ये पैसा, तुमने अपनी ज़िंदगी में किया ही क्या है? मेरे पिताजी ना होते तो तुम मुझे सड़क पर ले आते।
अब तुम ज़्यादा बोल रही हो शाइना।
सच हमेशा कड़वा ही होता है। पार्टी चल ही रही होती है कि अचानक से लाइट चली जाती है। कुछ देर बाद जैसे ही लाइट आती है, शयाना के गले से हार गायब हो जाता है। मेरा हार, मेरा हार कहाँ गया? सब हार ढूँढने लगते हैं, पर हार कहीं नहीं मिलता। सुनिए, आप पुलिस को फ़ोन लगाइए। राजेश पुलिस को फ़ोन लगा ही रहे होते हैं कि विक्रम उन्हें रोक देता है।
पुलिस को फ़ोन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हार किसने चोरी किया है ये अभी पता चल जाएगा।
आप कौन हैं?
मैं विक्रम सिंह, पेशे से डिटेक्टिव हूँ।
ओह, Vikram please help us.
Shaina ji, आप जरा इधर आएँगी?
जी कहिए।
मुझे आपके घर की कैमरा फुटेज देखनी है,
क्यों?
ताकि आप अगर किसी को नहीं पहचानती हो तो उससे उसकी पहचान की जा सके।
चलिए। विक्रम और शयाना कैमरा फुटेज देख रहे होते हैं और विक्रम शयाना से हर गेस्ट के बारे में पूछता है। अरे, ये हमारा ड्राइवर यहाँ क्या कर रहा है? विक्रम कैमरा फुटेज में कुछ बड़े ही ध्यान से देखता है और मुस्कुराने लगता है।
शाइना जी, समझिए कि आपका हार मिल गया।
पार्टी में सब लोग खड़े होते हैं। विक्रम बताने ही वाला होता है कि हार किसने चोरी किया है।
मिसेस शाइना का हार चुराने वाला कोई और नहीं, बल्कि मिस्टर मल्होत्रा हैं।
ये सुनकर सभी लोग चौंक जाते हैं। किसी को समझ नहीं आता कि भले मिस्टर मल्होत्रा क्यों हार चुराएँगे। ये तुम क्या कर रहे हो विक्रम? मेरे पति पर झूठा इल्ज़ाम मत लगाओ। अगर केस सॉल्व नहीं कर सकते हो तो हम पुलिस को बुला लेंगे।
आपको मेरी बातों पे यकीन नहीं है ना? एक मिनट रुकिए।
विक्रम मिस्टर मल्होत्रा के ड्राइवर को पकड़ता है।
बता सच क्या है? जी मालकिन, ये सही कह रहे हैं। साहब ने ही मुझसे कहा था लाइट बंद करने को।
ये सुनकर सब दंग रह जाते हैं।
क्यों मिस्टर मल्होत्रा, ये सही कह रहा है ना? हाँ, ये ठीक कह रहा है। मैंने ही इसे हार चोरी करने को कहा था।
पर क्यों?
क्योंकि तुम मुझे हमेशा सुनाती रहती हो, अपने पिताजी के पैसों का दिखावा करती रहती हो। तो मैंने सोचा तुम्हारा हार चुराकर तुमसे और तुम्हारे पिताजी से अपनी बेइज्जती का कुछ तो बदला लूँ।
मैंने मैंने तुमसे शादी करके बहुत बड़ी गलती की।
और मैंने तुमसे शादी करके बहुत बड़ी गलती की।
राजेश और सभी लोग पार्टी से चले जाते हैं और विक्रम भी जा रहा होता है, तभी शयाना उसे रोकती है। विक्रम जी, मैं तो आपका शुक्रिया करना ही भूल गई।
कोई बात नहीं, मैं आपकी तकलीफ़ समझ सकता हूँ।
पर आपको पता कैसे चला ये सब?
फुटेज देखते वक्त जब आपने कहा कि ड्राइवर कहाँ से आया पार्टी में, तो उसके पाँच मिनट पहले मिस्टर मल्होत्रा ने किसी को फ़ोन मिलाया था। और ड्राइवर के आते ही वो पार्टी से रूम में चले गए और फिर ड्राइवर के साथ बाहर निकले। उसके बाद वो आपके पास आए और आपके गले मिले, जिसे उन्होंने आपके हार का हुक ढीला किया और उसके बाद ड्राइवर ने तुरंत लाइट भी बंद कर दी और मिस्टर मल्होत्रा ने हार चुरा लिया।